मुझा आज़ी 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 इसके बारे में कहूंगा कि इस शायरी के पूरे एहवाल जमीन से चिमते हुए हालाच से जड़े हुए है पूरी शायरी जमीनी स्थे से उटकर आस्मान कुछ शूरी है पूरे पूरे अबोताब के साथ बिरिश्टा दो मुशायरों से अपनी शायरी के दिद्रूर के पेश कहने वाला वो शायर उसे इस शेर के साथ आवाज दिता हूँ कि परवास मुझसे भीक तो मांगी न जाएगी परवास मुझसे भीक तो मांगी न जाएगी भूका हूँ कोई पेट में खंजर उतार दे मैं गुजर रिगुजर हूँ मुतरम राकिब वियावली साहब से को तस्वीफ न आए आपका पसंदिता आपका महडूब शायर माइक करें जोरदार तालियों से इसका प्रवाल फर्माएगाए अस्सलाम उलेकुम रह्मतुल्लाही मरकातो सबसे पहले मैं बर्ज में तन्वीर अदब के तमाम अराकिएं को ते दिल से मुबारक बात बता हूँ और यहां पर जिन हाजरात ने कितने बहत्रे मुशायरे का निकात किया है उन तमाम लोगों को मुबारक बात देता हूँ दूसरी बात है कि मैं तो आज ये गालिबन पांचवा मुशायरा है और दूसरी एक यह है कि जब भी आओ तो नया पढ़ना पड़ता भाई अब सोचना हूँ कि अभी भी जो पढ़ना तो इंशालला जो गुजरे साल पढ़ा तो एक मिस्टरा भी नहीं पढ़ना तमाम अशार नहीं सुना हो गाए इंशालला मैं पढ़के देखता कि मुझे कितना पढ़ना है या फिर मुझे इज़त आवरो समाल में बैट जाना है लोग ये हैं लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगा था यकिन मानो क्योंके मैं तो आपके मिज़ाज से मिज़ाज जानता हूं आपको जानता हूं आपके सलायतों को जानता हूं आपके शेर सुनने के जौक शौक को जानता हूं लेकिन कुछ पहर जरा मुशारा ठंडा हुरा तो तो मेरा खुद दिल बेड़ गया था हां असल बात यह रही कि मैं कि दिगलूर में होंके पर ये लोग गजल पड़ रहे हैं लोग पूरी दिल्चस्पी और दिल्जमाई के साथ सुन रहे हैं मुशायरा किसी शेर को इन्होंने जाय नहीं किया ये अलग बात है कि मौसम की वजी से रहतनी हातों को खोला नहीं इनूने लिकि जिस शायर ने अपने शेर के जरीए इनके हाथ खुलवाए उन्होंने पुला पूरा उस्तासा किया मैं पूरे सामाईन की ताहीत मीं हँँ और नहीं हक हगा किया मुशारे का मैं मुबारगबाग देश करता हूँ आप शायर की सुम्मेदारी है कि आप मुन्तफ़ कलाम को सामाइन तक पहुंचा है बेशक मैं ताहिद करता हूँ दूरतार तालियों से राकुत व्यावने करता हूँ अश्वाकस की सहाब लेज़ता हूँ मैं उस बात की ताहिद करता हूँ देखिए कि ये तो मैं जमीनी शायर करता हूँ अश्वाकस की सहाब लेका कि मैं जमीनी शायर करता हूँ वही शेयर कहता हूँ जो मैं देखता हूँ जो महसूस करता हूँ वही मैं अपने लफजों में ढालता हूँ और जो तुम्हारी और मेरी नसलों से जुड़ी भी बात कहता हूँ, चाहे आपको पसंदा है या ना पसंदा है, किसी को हदब बनाना, किसी को निशाना बनाना, और शायर की कोई नग, शायर का कोई पार्टी नहीं होती, वो किसी पार्टी कर नहीं होता है, ये सबसे पहले आप जहान अशिन Must-Nied देखिए अब एक तलाग सुलासा के मामिले में हुआ एक बात हुए। एक यक रीषओंव है तलाग सुलासा तो में तो मेरे देश के कानून की इजद करता हूँ थिए तलाकों काम स्ट कानून बनाएं जो कानून की इजद करता हूँ लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि मेरी जो गैर मुस्लिम बेहने उनके लिए भी राहत थोड़ी मिल जाए सिर्फ मुस्लिम लड़कियों को क्यों राहत मिल रही है इसलिए मैंने कुछ कहने की कोशिश किया हूँ कि जो तलाके तीन दे उसको सजा उतने बरस जो तलाके तीन दे उसको सजा उतने बरस ऐसे मुझरिम को सजा हर हाल होनी चाहिए लेकिन साथ फेरे लेके जो पतनी को अपनी छोड़ दे फिर सजा उसको तो एक किस साल होनी चाहिए जी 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 साथ एक किस जो तलाके तीन दे जो तलाके तीन दे उसको सजा उतने बरस और ऐसे मुझरिम को सजा हर हाल होनी चाहिए होनी चाहिए ऐसे मुझरीन को सजा हर हाल होनी चाहिए कि साथ फेरे लेके जो पतनी को अपनी छोड़ दे फिर सजा उसको तो 21 साल होनी चाहिए और हमारे पंडित शोकनागर जी ने बहुत अच्छमाल बनाई थे और पंडित जी कि करेगे लोग जब इनकार तेरी हां का क्या होगा करेगे लोग जब इनकार तेरी हां का क्या होगा जो अपनी जां बचाता है किसी की जां का क्या होगा करेगे लोग जब इनकार तेरी हां का क्या होगा जो अपनी जां बचाता है किसी की जां का क्या होगा और कलीजा चाहिए सरहत पे अपना सर कटाने को जो अपनी माँ को छोड़ाया किसी की माँ का क्या होगा जी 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 करेगे लोग ये विंकार तेरी हाँ का क्या होगा तेरी हाँ का क्या होगा जो अपनी जयां बचाता है किसी की जयां का क्या होगा कलीजा चाहिए सरहत पे अपना सर कटाने को जो अपनी माँ को छोड़ाया हूँ धरती माँ का क्या होगा जो अपनी माँ को छोड़ाया वो धरती माँ का क्या होगा और मुझसे देखे ये जो मैं पढ़ रहा हूँ ये शाहिशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाश कमल मांग रहा है मैं सोच रहा हूँ कि भीकारी से कहूं क्या खेरात में वो ताज महल मांग रहा है मैं सोच रहा हूँ सरसबस वो शादाब कमल मांग रहा है सरसबस वो शादाब कमल मांग रहा है मुझसे वो मेरी जानी घसल मांग रहा है मैं सोच रहा हूँ कि भीकारी से कहूँ क्या खेरात में वो ताज महल मांग रहा है खेरात में वो अब बताएए मुझा आगे पढ़ना या नहीं है जोरदार गालिया वजाएए राप्ट ब्यावरी साथ माईच को है च्छाप लिए खाना बदोश लोग जमीदार हो गए खाना बदोश लोग जमीदार हो गए खाना बदोश लोग खाना बदोश लोग जमीदार हो गए सारे नमक हराम वफादार हो गए खाना बदोश लोग जमीदार हो गए वो सारे नमक हराम वफ़ादार हो गए कल तक जो नद्दियों पे पकड़ते थे मचलिया कल तक जो नद्दियों पे पकड़ते थे मचलिया खाना बदोश लोग जमीदार हो गए सारे नमक हराम वफ़ादार हो गए कल तक जो नद्दियों में पकड़ते थे मचलिया अब वो समंदरों के खरीदार हो गए और फिरते थे जो फसाद का पर्चम लिये वे फिरते थे जो फसाद का पर्चम लिये वे कुरसी मिली तो साहिबे किरदार हो गए कुरसी मिली तो साहिबे किरदार हो गए आई एक और चजदा शार सुना कर अपनी जगे लेता हूँ देखें ये बिलकुल सची बात कह रहा हूँ जिसको तारिफ जानती है सारे दुनिया जानती है अगर इज़त औ जिल्लत यहां दोनों भी है कुछ भी खरीद इज़त औ जिल्लत यहां दोनों भी है कुछ भी खरीद एक ने बेचा वतन को एक वतन पर है शहीद इस दो जिल्लत यहां दोनों भी है कुछ भी खरीद एक ने बेचा वतन को एक वतन पर है शहीद फैसला तुम खुद ही कर लो कौन गदारे वतन एक है करनल परुहित एक है अब्दुलहमीत फैसला इज़त औ जिल्लत यहां दोनों भी है कुछ भी खरीद एक ने बेचा वतन को एक एक ने बेचा वतन को एक वतन पर है शहीद फैसला तुम खुद ही कर लो काउन घद्दार वतन एक है करनल परोहिद एक है अब्दुलामीद आईये कि कोई भी सरसे बला हरगिजद न टाली जाएगी सरसे बला हरगिजद न टाली जाएगी जिन्दगी से बरकते सारी उठाली जाएगी और एक भी दाखिल हुआ जो पेट में लुकमा हराम फिर दुआ काबे में भी मांगो तो खाली जाएगी ये नहीं जानता खंजर को उठाने वाला के मारने वाले से बढ़कर है बचाने वाला ये नहीं जानता खंजर को उठाने वाला के मारने वाले से बढ़कर है बचाने वाला और जर्म फिर जर्म है मुझरिम का तरफदार न बन हाथ जल जाता है अंगारा छुपाने वाला जर्म फिर जर्म है मुझरिम का तरफदार न बन हाथ जल जाता हैώρα republican चुपाने वाला और आईए के जो उजालों का पयमवर हो वो जुगनों भेज दे जो उजालों का पयमवर हो वो जुगनों भेज दे जो हकों बातिल को तोले वो तराजूं भेज दे फिर तास सुप की हवाँ चलने लगी है चार सु ए खुदा फिर से यहाँ पर कोई टीपू भेज़े जी जो जो उजालो का पेमबर हो वो जुबनू भेज़ दे जो हकों बातिल को तोले वो तराजू भेज़ दे फिर ताजसुप की हवा चलने लगी फिर ताजसुप की हवा चलने लगी है चार सू ए खुदा फिर से यहाँ पर कोई टीपू भेज़ दे आएक आखरी चेंद अशार पड़के अपने जेगे लुगा अपने पराण चोड़ दूआ अपने पराण चोड़ दूआ ऐसा नहों कि सिर्फ बैनिया शाहिरी रागी ब्यावाली ने करके चले गए अब ये जो मैं घजलाग के सामने पेश कर रहा हूँ ये यकिनन आपका इम्ताह नहीं आपका इम्ताह नहीं अजबाए नहीं था कोई भी किरदार खाली हाथ लोटाया नहीं था कोई भी किरदार खाली हाथ लोटाया सलीम महिद्दिन साथ जैसे अधिब बैठे है कि नहीं था कोई भी किरदार खाली हाथ लोटाया नहीं था कोई भी किरदार खाली हाथ लोटाया गया था मैं भी कलबाजार खाली हाथ लोटाया नहीं था कोई भी किर्दार खाली हाथ लोटाया गया था मैं भी कलबाजार खाली हाथ लोटाया कमाई दे दिया दिन भर की एक वीमार को मैंने कमाई दे दिया कमाई दे दिया दिन भर की एक वीमार को मैंने बहुत अच्छा लगा इस बार खाली हाथ लोटाया नहीं था कोई भी किरदार नहीं था कोई भी किरदार खाली हाथ लोटाया नहीं था कोई भी किरदार खाली हाथ लोटाया गया था मैं भी कलबाजार खाली हाथ लोटाया कमाई दे दिया दिन भर की एक बीमार को मैंने बहुत अच्छा लगा इस बार खाली हाथ लोटाया जरूरत जी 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 कमाई दे दिया दिन भर की एक बीमार को मैंने कमाई दे दिया दिन भर की एक बीमार को मैंने बहुत अच्छा लगा इस बार खाली हाथ लोटाया खाली हाथ लोटाया और जरूरत खीच कर लाई अमीरे शहर तक मुझको जरूरत खीच कर लाई जरूरत खीच कर लाई अमीरे शहर तक मुझको पाना का मसाला था यार खाली हाथ लोटाया जिन्दा बाद जिन्दा बाद कि जुर्दार कालियों से इसक्वार हमाता है यार क्या कि नहीं था कोई भी किरदार नहीं था कोई भी किरदार खाली हाथ लोटाया गया था मैं भी कलबाजार खाली हाथ लोटाया कमाही दे दिया दिन भर की एक बीमार को मैंने बहुत अच्छा लगा इस بार खाली हाथ लोटाया जरूरत क्हींच कर लाई अमीरे शॉहर तक मज़ को अना का मस्याला था यार खाली हाथ neuटाया हए अना का मसाला था यार, खाली हाथ लोटाया, मैं अपना दिल लिए बैठा था मेह फिल्मे अमीरों की, मैं अपना दिल लिए, मैं अपना दिल लिए बैठा था मेह फिल्मे अमीरों की, बहुत महेंगा था उसका प्यार, अली हाथ लोटाया, बहुत महेंगा था उसका प्यार, जिए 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 जि अमीरे शहर तक मुझको आना का मसाला था यार खाली हाथ लोटाया मैं अपना दिल लिए बैठा था मेह फिल में अमीरों की मैं अपना दिल लिए मैं अपना दिल लिए मैं अपना दिल लिए बैठा था मेह फिल में अमीरों की बहुत महंगा था उसका प्यार खाली हाथ लोटाया बहुत महंगा था उसका प्यार खाली हाथ लोटाया बहुत महंगा था उसका प्यार खाली हाथ लोटाया मेरे तद्मों में था दुश्मन में उसको मारता कैसे मेरे तदमो में था दुश्मन, मैं उसको मारता कैसे, वही पर फेंग दी तलवार, उसको मारता कैसे, मेरे तदमो में था दुश्मन, मैं उसको मारता कैसे, वही पर फेंग दी तलवार, उसको मारता कैसे, वही पर फेंग दी तलवार, उसको मारता कैसे, वही पर फेंग दी त तलवार खाली हाथ लोट आया और सभी ने चुन लिए दर्बार में ठेके हुए सिके सभी ने चुन लिए दर्बार में ठेके हुए सिके तबियत थी मेरी खुद्दार सभी ने चुन लिए सभी ने चुन लिए सभी ने चुन लिए दर बाहर में ठेके हुए सिके तबीयत थी मेरी खुदार खाली हाथ लोटाया तबीयत थी मेरी खुदार खाली हाथ लोटाया जी नहीं था कोई भी किरदार खाली हाथ लोटाया नहीं था कोई भी किरदार खाली हाथ लोटाया गया था मैं भी कल बाजार खाली हाथ लोटाया कमाई दे दिया दिन भर की एक भीमार को मैंने बहुत अच्छा लगा इस बार खाली हाथ लोटाया बहुत अच्छा लगा इस बार खाली हाथ लोटाया जरूरत खीच कर लाई अमीरे शहरत तक मुझको अना का मसाला था यार खाली हाथ लोटाया अना का मसाला था यार खाली हाथ लोटाया मैं अपना दिल लिए मैं अपना दिल लिए बैठा ता में फिल में अमीरों की बहुत महँगा था उसका प्यार खाली हाथ लोटाया मेरे कदमों मे था दुश्मन मैं उसको मारता कैसे वही पर फेक दी तलवार वही पर फेक दी तलवार सभी ने चुन लिए दरबार में फेके हुई सिके तबीत थी मेरी खुद्दार खाली हाथ लोटाया, मैं समझा था कि शायद वो कनारे लग गया होगा मैं समझाता, मैं समझाता कि शायद वो कनारे लग गया होगा बहुत धुना उसे उस पर वाँ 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 वा कि नहीं था, नहीं था कोई भी किरदार खाली हाथ लोटाया, गया था मैं भी कलवाजार, खाली हाथ लोटाया, कमाई दे दिया दिन भर की एक बीमार को मैंने बहुत अच्छा लगा इस बार, खाली हाथ लोटाया, बहुत अच्छा लगा इस बार, खाली हाथ लोटाया, जरूरत खींच कर लाई, अमीर शाहर तक मुझको, अना का मसाला था यार, खाली हाथ लोटाया, अना का मसाला था यार, खाली हाथ लोटाया, मैं अपना दिल लिए बैठा ता मैं फिल्में अमीरों की, बहुत महंगा था उसका प्यार, खाली हाथ लोटाया, बहुत महंगा था उसका प्यार, खाली हाथ लोटाया, मेरे कद्मों में था दुश्मन में उसको मारता किसे, वही पर फेंग दी तलवार, खाली हाथ लोटाया, वही पर फेंग दी तलवार, खाली हाथ लोटाया, और सभी ने चुन लिए दर्बार मे फेके हुई सिके मैं समझा था कि शायद वो कनारे लग गया होगा बहुत धुडा उसे उस पार खाली हाट लाओ